हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक उन में यूट्यूब चैनल तो दोस्तों ये इस ड्रामा के एक्स्प्रीनीशन का पार्ट नमबर टू है अगर अब तक आप यूगोंने फस्स पार्ट नहीं देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और अगर आपको वीडियो पसंद आ जबकि वो ऐसा कुछ भी करना नहीं चारी थी इन शौट ये मर्डर था तो वहीं प्रेजन में हमने देखा था कि शियान को गुन्वो का मेसेज आ जाता है उस कल्प्रिट डॉक्टर के नाम का और वो तो खुद उसके कैबिन में बैटी थी ये डॉक्टर भी चालू था इ यहां टीम डीडर बोली क्या हुआ लेकिन तब शियान डॉक्टर से बोलती है कि तुम क्यों कर रहे हो डॉक्टर कहता है अफकॉस तुम्हें इंटरस्ट होगा कि वो लड़की मरी कैसे क्योंकि तुम्हें काबिल डिटेक्टिव जो हो लेकिन गलती से तुमने अपरादी क कोई सारा सच बता दिया है शियान कहती है क्या कह रहे हो तो यह डॉक्टर कहता है तुम्हें सारा सच पता चल गया है ना तो वहीं गुन्वो नहीं यह सारी कन्वसेशन सुन ली थी शियान डॉक्टर को काफी तेस से मारती है तो गुन्वो पूश रहा था मिन से कि जल्द डाक्टर की कैबिन में पहुच्छ था है तो उसे शियों का टूटा हुआ फोन वहां पे मिलता है और तब उसे रिलाइज होता है कि शायद वो बराबर से शियों ही गई थी वो तुरंट वहां से भागता है शियों को रोकने के लिए उसने देख लिया था कि डाक्टर लिफ् वो तुरंत कॉल करके कहते है कि इस नंबर के इंबुलेंस को ट्रेक कीजी हमारी इंस्पेक्टर इस इंबुलेंस के अंदर एक मुज़रिम के साथ फशी होया है शियान को ट्रेक करने का काम स्टार्ट हो जाता है गुन्वो ने अपने सारे सीनियर्स को भी रिपोर्ट कर दिया था खेर वहीं दूसी तरफ शियान तो भ्योश पड़ी थी और ये मुझरिम उसे एक संसान जगा पर लिया आया था तो वहीं गुन्वो की उसके सीनियर्स से डाट पड़ रही थी कि तुम लोगों ने इस केस को अपने हाथ में लिया है क्यों तुम लॉस्टन फाउंड डिपार्टमेंट से हो ना की क्राइम ब्रांज से हो कहते हैं कि जब कोई क्लू मिला था तो क्राइम ब्रांज को रिपोर्ट करना चाहिए था खेर इस समय बात थी कि येंग शियान को ढूणना है खेर इधर एंबुलेंस की लोकेशन का पता चल जाता है पता चलते ही गुन्वो वहाँ से तुरंत निकलता है तब सीनियर चोई उससे कहते हैं कि क्या हुआ पर गुन्वो उनसे कहता है कि प्लीज आद मुझे माफ खर दीजेगा वो उनका हाथ मोड के उनकी गन लेकर के वहाँ से भाग जाता है तो उसी तरफ दिखाया जाता है कि शियान को होश आ गया था और ये डाक्टर से कहता है अरे तुम तो सची में पुलिस आफिसर निकली बड़ी जल्दी होश आ गया तुम्हें शियान उठने की कोशिश कर रहे थी तो डाक्टर कहता है अरे अपने शरीर को कश्ट मत दो क्योंकि दवाई का असर अभी भी है शियान पूछती है क्या करना चाता है तुम तो ये डाक्टर बोलता है वैसे सोच रहा हूँ पहले एक और इंजेक्शन दो और उसके बाद तेरे जूते रिवर के पास रखके तुझे धक्का देदू रिवर में क्योंकि जब तक तेरे पुलिस ओफिसर तुझे ढूनेंगे तेरे शरीर से उस इंजेक्शन के नाम और निशान मिट जाएंगे और फिर सब यही सोचेंगे कि एक पागल पुलिस ओफिसर जो की छे साल बात कोमा से उठी थी उसने अपनी दिमागी बिमारी के चलते खुद को मार लिया शियान कहती है अगर ऐसे ही करना था तो अभी तक किया क्यों नहीं थभी डॉक्टर बोलता है क्योंकि मैं बहुती ज़्यादा क्यूरियस हूँ मुझे यह जानना है क्या कि तुझे कैसे पता चला कि ओरिम नहीं मरी थी क्योंकि मैंने कोई भी सबूत नहीं छोड़ा था और ये केस भी बन दो चुका था हब तो ऐसे ही हो सकता है कि उस मरी लड़की ने तुझे खुद ही बताया हो शियाद कहते है क्या हाँ उसी नहीं बताया था मुझे तेरी कालिकल तूटों के बारे में थभ यह डॉक्टर बोलता है तूने क्या मुझे पागल समझाया है। शियाद कहती है कि तूटों घट्या है बिलक्ल घटिया तुने आखेर एक प्यारी सी बच्ची के साथ क्या किया ये डॉक्टर हसके कहता है एक प्यारी सी बच्ची तुझे कैसे पता कि वो एक ही है ये डॉक्टर हसके कहता है कि ये तो मेरी होबी है यहाँ पे शियान को इसके उपर काफी गुसा आ रही थी जस तरीके से अपने गुनाहों के बायर में बता रहा था शियान उससे कहती है कि तू एक हैवान है तुझे इस दुनिया से गाया बोजाना चाहिए दॉक्टर कहता है चल पकवास बन कर और ये बता कि तुझे पता कैसे चला शियान उसे पास बलाती है बताने के लिए और फिर उसके आँखों में दूल डाल करके वो वहाँ से भागने लगती है डॉक्टर मुस्करा रहा था क्योंकि उसने गेट पे ताला लगाया था पर शियान वो तो दो-तीन लातों में गेट तोड करके वहाँ से भाग जाती है शियान जैसे तैसे चुपती है इस डॉक्टर से इस डॉक्टर ने बड़ा वाला गेट भी लॉक कर दिया था वो शियान को पकड़ लेता है लेकिन शियान फिर से भाग जाती है पर इस पार उसने शियान को घेड लिया था और डंडा भी उसके हाथ में था वो बहुत शियान को मारने ही वाला था कि तब ही फायर होता है वो वहाँ पर पहुँच कहा था वो बोलता है कि अपने हत्यार नीचे कर क्योंकि तुझे अरेस्ट किया जाता है एक लड़की के मर्डर के केस में वो शियान से कहता है कि टीम लीडर उठिये और इससे कहता है सनाई नी देता है तुझे अपने हत्यार नीचे चोड़ ना तुझे अभी यही मार दूँगा सारी थी मन कर रहा था कि बस इससे यहीं मार दे आनून ने उनके हाथ पर हदकड़ी लगाई हुई थी वो ऐसा नहीं कर सकते थे और इसी चीज़ का डॉक्टर यह फाइदा उठा के इनका मजाग बना रहा था लेकिन शियान अपना गुस्ता कंट्रोल नहीं कर पाती है और अब इन दोनों को इनके सीनियर से डाट पड़ रही थी क्या फिर तुम लोग क्या करने की कोशिश कर रहे थे वो सस्पेक्टर मरते मरते बचा है शियान कहते है कि मैं अकेले सारे इंसिडेंट की रिस्पॉंसिबिल्टी लोगी मैं पनिश्मेंट के लिए त्यार हूँ था अब तो लगता है कि पुरा करियर ही खतम होने जा रहा है शियान कहते हैं चिंता मत करो मैं अकेले ही सारे रिस्पॉंसिबिल्टी लोगी तो यह पूछता है कैसे कैसे आखर कैसे करेंगी आप ये सब कुछ गुद्वो उससे बोलता है कि आखर आपकी दिमाग में चल क्या जब आपने उसे शूट किया तो आगर आप उस समय थोड़ा सा कंट्रोल कर लेती तो सिच्चेशन इतनी भिगरती नहीं तब ही शियान उससे कहती है कि तुम भी अच्छे से जानते हो कि उस समय मेरी दिमाग में क्या चल रहा था क्योंकि वो ही तुम्हारी दिमाग में भी गुन्वो उन से आकर के माफी मंगने लगता है लेकिन वो उसे पकड़ के पीटने लगते हैं विचारा गुन्वो बड़ा परशान था क्योंकि उसे पक्का यकीन हो गया था कि वो तो निकाला ही जाने वाला है और तब मिस्टर चुईन उन्हों को साथ में खाने के लिए और उन्हें पताते हैं कि मैंने भी एक ऐसी कलती की थी और उस मुवमेंट पर मुझे रिलाइज हुआ कि जिन्दीकी में सबसे ज़्याद एंपॉर्टन हमारी और हमारे परिवार की खुशी है खेर ताब भी उन्हें फोन आता है कि इन दोनों को निकाला नहीं जा रहा है बलकि चया महीने की पेमेंट डिडक्शन होगी अब ये पता चलते ही दुनों को तो विश्वास ही नहीं हो रहा था और गुन्वो वो तो कुछ जादे ही खुश हो जाता है खुशी से नाच नहीं लगता है शियान तो उसे हैरानी से ही देख रही थी अब उसे भी तो शिय उत्ते ना कोई कवा था और ये केस भी काफी टाइम पहले बंदो चुका था रॉस्टन फार्म डेपार्टमेंट में उसके सिर्फ जिम के कपड़े पड़े हुए देख करके आपने ये केस से डिसाइड किया थब वो बोलती है ऐसे समझ लो कि मैं लगी हूँ बोलता है सीन तो उने खार को सजा जो मिलने वाली थी फिलाल शियॉण देख पा रही थी के औरिम उनहीं की तरफ देख रही थी अब औरिम खुश थी और अब खुश हो करके उसकी आतमा उसकी माम को और शियॉण को गुडबाई बोल देती है अब शियान जब वापस लाट रही थी तब उसे गुन्वो का मैसेज आता है सीनियर बत्तमीजी से बात करने के लिए माफ कर दीजे और हाँ मुझे जानना है कि आपको पता कैसे चला गुन्वो तो अगले दिन भी लगा हुआ था कि आखर सीनियर के पास ऐसा कौन सा सीक्रेट खबरी है जोने ये सारी खबर दे रहा है मुझे मालूम करके ही रहना होगा फिर तब भी वहाँ पे एक नियू अपॉइंटमेंट हुई थी एक आफिसर इम सुंग चैन की सुंग्चन आते ही गुन्वो को रिपोर्ट करता है और गुन्वो उसके बाल में लगा जैल और हाथों में लगी नील पिंट देख करके कहता है कि क्या तम भाकरी पुलिस आफिसर हो ये सब कुछ क्या हाल बना के रखा है तब ही सुंग्चन कहता है वो इससे पहले में आइडल ट्रेनी था गुन्वो कहता है अच्छो बेटा अब यहाँ पे आ गए हो तो काम तो करना ही पड़ेगा जाओ वहाँ जाकर के बैठ जाओ खिडगी के पास तब सुंग्चन कहता है वहाँ बैठा तो मेरी स्किन काली हो जाएगी तो अच्छा तिरी स्किन काली हो जाएगी लेकिन बैठना तुद जे वहीं ही पड़ेगा लेकिन तब ही वहाँ पे शियान आ जाती है सुंग्चन उसे बड़ी रिस्पेक्ट इससे ग्रीट करता है गुन्व तो सुंग्चन की कंप्लीन करने वाला था लेकिन उससे पहले शियान उसे दूसरी सीट दे देती है पैठने के लिए और गुन्व से कहती है कि अगर इसे अरज़स्ट करने में प्राबलम होई इसके रिस्पांसिबिल्टी तुमें लेनी पड़ेगी तो इसका अच्छे से ध्यान रखना से तोल्टा गुन्व की सिट्टी विट्टी को लो गई थी और अभी सुंग्चन उसका मजाग बना रहा था खेर आगे जब ये सुंग्चन को स्टोरेज डूम में काम के लिए लिके जाता है तो उससे कहता है देख भाई सुन वो टीम लीडर तो सिर्फ नाम की टीम लीडर है यहां का असली बॉस तो मैं ही हूँ इसलिए मेरी बात मान असली मैं ही तेरी भलाई है चल अब चलके काम करते हैं तब ही हम लोग को एक वाइट सूट केस दिखाया चाता है सुंचन कहता है कि इसका लोग नहीं खुल रहा तो क्या इसे तोड़ दें तब गुन्वो कहता है कि क्या पढ़के आया है उसके कान मरोड मरोड के उसे सारे लोग समझाने लगता है वैसे ऐसे ही नहीं खुल सकते हैं अब ये तेरी गलती है, कि सारा काम तो अकेले करेगा, क्योंकि मैं जा रहा हूँ, उसे फसा करके निकल जाता है ये, तो वहीं दूसरी तरफ, शियान मीटिंग में जाने के लिए रैडी हो रही थी, लेकिन अचानक से लाइटे जल बुच होने लगती है, गेट खुलने लग ये कहता है, वाओ, एची टीम लीडर तो सबको मिले, कि बाद, ये लोग अपनी यूनिफार्म में पहुच जाते हैं उस मीटिंग में, मीटिंग के अंदर, शियान ही एक लौती लड़की टीम लीडर थी, बाकी सारे के सारे लोग उससे जैलिस हो रहे थे, खेर आगे जब ये लोग टीम दिनर पे जाते हैं, तो वहाँ पे इसरो अफिसर जो की शियान से जैलिस थे, उसकी काबिलियत से जैलिस थे, उसके 6 साल पहले हुए एक्सिडेंट और उसके मेमोरी लास का मज़ाग बनाने लगते हैं, तो ऐसे ही तुम्हें कुछ यात नहीं है, उपर से कह वार वार न दो, खेर ये चीज़ें, शियान सुन करके शान थे, वो कोई जवाब नहीं दे रही थी, लेकिन गुन्वो को ये पसंद नहीं आ रहा था, ये लोग शियान की बेसती कर रहे हैं, इसलिए इन्हें सबक सिखाने के लिए अपने बॉस से कहता है कि बॉस आज का विल टीम लीडर स्पॉंसर कर रहे हैं, ये बहुस तो बड़े खुश के उनका खर्चा बचा, लेकिन इन लोग की तो हवा टाइट हो जाती है, उपर से गुन्वो वो भर भर के खाना मंगाया चा रहा था, जबरतस्ती खा रहा था, इन लोग को सबक सिखाने के लिए, शि शियान कहती है, तो क्या पूरे दिन, ये पेट में दर्द लेकर के घुमोगे मेरे साथ, चुप चाप लगवा लो, गुन्वो कहते है मने तो कर रहा हूं, और वो जबरदस्ती करने लगती है और इसी बीच में, तो उनों कुछ जादे ही नजदी का जाते हैं, गुन्वो तो हैरान ही रह गया था, उसे इतना क्लोज देख करके, और शियान फायदा उठा करके, उसके हाथ में सुई लगा देती है, और कहते है कि ये क्या किया, किया अब ट्रीट्मेंट होए गया था, तब गुन्वो पूछता है, क्या क्या वाकई, आपको कुछ भी याद नहीं है, उस एक्सिडेंट वाले दिन का, शियान कहती है कि नहीं याद है, वो बोलती है कि मुझे होश में आयोए सौ दिन से उपर हो गए है, मैंने हर मुंकिन कोशिश की है, हर उस जगह जाने कि कि मुझे कुछ याद आ जाए, पर मुझे कुछ भी याद नहीं आ रहा है, तब मैंने होप भी छोड़ दी है कि मुझे कुछ याद आएगा, तब गुन्वो बोलता है, तो क्या इसी हो जैसे, आपको डिमोशन दे करके लॉस्ट रेंड फाउंड डेपार्टमेंट में डाल दिया है, शियान कहती है कि मुझे डिमोशन नहीं मिला, बलकि मैं तो खुद च कते करके कौन आता है इस कच्रे वाली जगाबे, गुन्वो कहता है, पर कुछ भी हो, मैं तो बहुत जल्द, सीरियस क्राइम डिपार्टमेंट में लाटने वाला हूँ, तो मुबारक हो, आप यहाँ पे रह करके इंतजार कीजिए कि आप किस को डून रही है, यह सुई काम मेरी उपर डाल करके वो कैसे जा सकते हैं, अब इसकी बाद, वो शियान के पास जाता है, और कहता है, टीम लीडर, एन्ने सारा काम अच्छे से कर दिया, वो को देखकर गेज की हवा टाइट हो गई थी, और कुछ बोल ही नहीं पाता, खिर अब शियान को एक कॉल आता ह एक परसन की सिलवर कर लर्की अटैचिक हो गई है, वो उसे लेने के लिए आ रहा है, शियान कहती है कि पर शे बज़े पुलिस स्टेशन बंद हो जाता है, वो कहता है कि प्लीज आट बज़े तक मेरे इन्जार कर लीजे, यह बहुत ही जाता है, खुन वो मना भी कर रहा थ आगे कुछ भी मत करना, शियान कहती है कि आट बेज़े तक आ जाईएगा, खुन वो कहते है कि आप इतनी महान क्यों है, टाइम पे घर चल जाएंगी तो कौन सा आफाता आजाएगी, तब वो उससे कहती है कि थुम अपना काम ढंग से करो, खर इसके बाद वो खुदी टैची को देख करके शियान की तरफ बढ़ रही थी, और शियान डर से कांप रही थी, ताभी गुदबो भी स्टोरेज रूम में आ चाता है, वो देख के हरान था कि शियान उससा टैची को पकड़ी, डर से कांप क्यों रही है, खर इसी के साथ यह वाले पार्ट के एक्स् साथ ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करनीजे, थेंक्स फॉर वाचिंग, मिलते हैं बहुत जल्ड़